आकणों का प्रक्रमण आप पिछले अध्याय में पढ़ चुके हैं कि आकणों का संगठन और प्रस्तुतिकरन उन्हें बोध कमें बनाता है इसे आकणों का प्रक्रम सरल हो जाता है आकणों के विशलेशन के लियाने वीधियों का उपयोग किया जाता है इस अध्याय में प्रतिनिधी कारी मुल्य प्रस्टूत करते हैं वहीं प्रतिनन के माप आंतरीक भी समताओं का वेवरा देते हैं जो अक्सर केंदरी प्रविर्ति के माप के संदर्ब में होते हैं दूसरी और संबंद के माप दो या दो से अधिक घटनाओं जैसे बर्षा तथा बाड की घटनाओं तथा उरुवरकों का उपभोग तथा फसलों की उपज के मद्य सचारे की गहनता प्रतूत करते हैं प्रविर्ति के मापन ये भी सेस्था हैं जैसे वर्षा उचारी जन्संख्या का घना तो उपलब्धियों के अस्तर अथवां आई बर्ग में भी भिनताएं पाई जाती हैं यदि हमें उनको समझना है तो हमें क्या करना होगा उसके लिए हमें करा चित एक मोले या मान की आ होता है बीतरन का केंदर ज्यात करने वाली सांखी की बीदियों को केंदर ये प्रविर्ति के माप के नाम से जाना जाता है केंदर ये प्रविर्ति का घोतक संख्या सारे आकडों के समों के प्रतिनिदी संख्या होती है क्योंकि यह उस बिंदिक का प्रति होता है जिसके नि सभी मुल्यों के योग का कुल परच्छनों की संख्या से विवाजित करने पर प्राप्त होता है माधिका माधिका उस पूर्ट का मान होता है जो ब्यवस्चित में श्रणी को दो बराबर संख्याओं में विवाजित करता है यह मानवास्थिक मुल्यों से सोतंत्र होता है माध आकडों को बढ़ते अथमा घड़ते करमें बेवर्शित करना मातियम की गड़ना में सबसे अधिक मात्व पूर्ण सम्संख्याय होने पर दो मद्यस्त कोटी माननों का आउस्ट मातिका होगा बहुलक किसी बिंदुया मान की अधिकतम पुनार विर्टी अथमा विर्टी प्रविश्ण के सभी मूल्यों को जोड़ कर घटनाओ पदों की कुल संख्याद से भाग देते हैं इस प्रकार माध्य की करना निमने कित शुत्रों के प्रयोग द्वारा की जाती है एक्स बार एक वर्श्ट्यू समयशन एक बटे यन जिसे एक्स बार माध्या समयशन मापों के सभी मूल्यों का योग एक्स मापों के किसी स्रेड़ी के अप परिस्क्रित सम्मेशन एक्स बड़ाबर मापों के किसी स्रेड़ी में एक अप परिस्क्रित सम्मेशन के अप परिस्क्रित सम्मेशन के अप परिस्क्रित सम्मेशन के पदों की संख्या यह वर्ष माध्य वर्षा की गरना सारनी दू दास मलोवेक मालवा के पठार के जिले समानेता वर्षा में एम एमें में और परत्याची बीदी इन दौर प्रत्य चिपीदी में एक बार डी बराबर एकस माइनस तुण इन दवर के लिए 999 यानि 121 देवास के लिए 1013 238 के लिए 833 रतलाम के लिए 996 यानि 992 पीन के लिए 995-N 891 यानि 992 यानि 996 के लिए 825 25 साजापूर के लिए 927 यानि 117 तराथा समेशन एक एंड डी ब्रावर 6480 यानी 804 राशी समेशन एक्स बटे यन एंड समेशन डी बटे यन 926 असमलो दून जिसमें 800 कल्पित माद्य है डी कल्पित माद्य से बीचलन है उधारण डी डी बटे यन यानी 926 माद्य की कल्पित माद्य समय जाता है कि बरशा किया परिष्कीत आकडों का सिधा योग कर लिया गया है तथा उस योग को कुल पदों की संख्या अर्था जीलों की संख्या से विभाजित किया गया है तो इसे परत्याच बीदी कहते हैं और परत्याच बीदी सिरेडी में जहां प्रेच्छों की संख्या बहुत अधिक होती है उहां समानेत और परत्याच बीदी से मादे की गलना क सकते हैं इस उधारन में हमने कल्पित माध्य आर्फवाना है इस क्रिया को कुट पधती करते हैं इस के पश्याद घटाये हुए मुल्यों के अधार पर माध्य की गड़ना कर ली जाती है तालिया तुद्ध मलोग में अस्तंब तीन और परत्याच बीदी से माध्य की गड़न घटाये हुए मुल्यों का योग यान उग्जस्रेणी के एकल परिछनों की संख्यात तालिया तुद्ध मलोग में दिये गया अकड़े के लिए अप परत्याच बीदी द्वार माध्य की गड़ना निमने बीदी से की जा सकती है एक्स बारी को आट सो पलस आट सो चोरासी वड़े सात्य आट सो पलस आट सो चोरासी वड़े सात यह एक्स बारी को लुसे नौसे छभी दस मलो दून मिली मीटर यह ध्यान देने योग 2 तत्य है की सहें किसी Crash mytharé से माध्य की गड़ना की गई हो उसका मान समान ही आता बर्डिया आगड़ों में आकड़ों बर्डिया कि आगड़ों में एकागी मुले के लिए अपनी पाचाण इसमें इसे मुले के लिए माध्य के लिए संबंदित आबिर्थी यप को गुणा किया जाता है इस याफ एकस इसमें एकस मद्धे बिंदू है ये सभी मानों को जोड़का सप्राप्त समयशन एपक्स में पदों की संख्या यान से भाग दिया जाता है निम्नरी की शुत्र दौर्द्वारा माध्य ग्यांत किया जाता ह है जाता है जुद्धा समलों एक में दिये गए आप लोग के परियोग से फैक्टरी में काम करने वाले की मध्य मजदूरी दर की गड़ना की जिए फैक्टरी स्रमिकों की मजदूरी मजदूरों की रुपए प्रती दिन में बर्ग स्रमिकों की संख्या यप बर्ग 50-60-60-60 जीना बर्ग अबिर्थियम मतल भीन्तु अइक्स अफएक्सटी बरावर एक माइनस 100 अब्स दी आय यू बरावर एक माने दैट अभीश जा करें से सत्तर में दस अबिती साथ छोसाओ मैनस चालीस माइनस चार सो मानस दू बीसस दिस सत्तर से नबवावर 2 एक सॉलो सो माइनस 20 माइनस चार्ज दीस लोग्र की शुलिय में जीॡ 100 tu इसेसा कि आपैस्पेस्टर्स अ कि अभनतर्स मे thats of physical Entwicklung मुझे साहर्फ मुझेस्पेस्ट इसससारे वशीत 색깔 उसाहर tinha 10 जबंड, कर यह इन ब्रावर समयशन एक गड़ना करने की भी धिदी गई है मंहद चमे की परिष्ट Colourечение मयह घ्या गया इन बर्ख विश तारों के मडेङए चत्वैंहें संबनिद्ण के लिए पड़ुम सालन बले east कि आप से घुड़ा करके या फैक्स गुड़न फल के योग को समेशन फैक्स पदों की संख्यायन में विभाजित किया गया है इस प्रकार मात की गलना निमने सुत्र द्वारा ग्यात की जा सकती है अध्यायन फैक्स प्रकार मात की गलना में दिये गये इसे निमने फरकार से और इव्यक्त किया जाता है अध्यायन फैक्स बारी कोस्टु ए प्लस माइनस समेशन एंफ डी बट्टेय इया जिसमें ये कलपित माध्य वाले बर्ग का मध्य बिनतालिका दूजर समलो तीन में 90 से 110 कलपित माध्य वाला बर्ग माना गया है जिसका मध्य भाजी 100 है यह बराबर आपरिती दी बराबर कल्पित माद्य वाले बर्ग एर से बिचलन सम यह बराबर कुल पदो की संख्यात हुआ समेशनियाप आई बराबर बर गंतराल इस उधारन में यह 20 है तालिका दूदास मलों तीन में अब परप्यच बिधी द्वार माद्य की गणना करने से संबंदी निम्ली चरण सपष्ट है कल्पित माद्य नब्बे से 110 वाले बर्ग में माना गया है कल्पित माद्य जहां तक संभाव हो भी तरहन सरहली के मद्य में माना जाता है इस परिकिरियां से गड़ना की परिदाम नियुंतम होता है तालिका दूदास मलों तीन में माद्य नब्बे से 110 के मद्य बिंदू से बिचलन दिया गया है चाटे अस्ताम में अपडी प्राप्त करने के लिए पत्तेक आबिर्थी आपको उसके संबंदित दी के मान से गुणा किया गया है तो पस्यादे अपडी के धनात्मक और इनात्मक मानों को अलग अलग जोड कर उनका निर्पेच अंतर यानी समेशन यापडी किया गया कर लिया जाता है यह ध्यान देने योग है कि समेशन यापडी से लगन चीन को सुत्र में एक बाद दिये गए चीन प्लस माइनस के अस्तान पर उप्योग करते हुए माद्य की गड़ना निमना अनुसार की जाती संवा거 करें समान और समान दोनों ही बर गंत डालूम वाले से दिया प्रवाव की trade मन अंधिक्रेदित are इस शर्स्थित्च की अफसत है इसे बीतरन में ऐसे बिंदुजी के दोनों बराबर संक्या में पद वियमान हो। किसी भी सिरे से मध्य वर्तिमान कीश्थी दिन्य धारित की जा सकती है मादिका की गणना करने के लिए निमनली की सुत्र का उपयोग किया जाता है एन पलस वन बटे दू वाले पद का मान उधारण दूदस्मृतिन निमना की दूचाईयों का उपयोग करते हुए इमाले की परवच्योटियों की मदिका उच्चाई की गणना की जिए 826 मीटर, 862 मीटर, 8817 मीटर, 866 मीटर, 848 मीटर, 85192 मीटर गणना मादिका याम की गणना निमन चरणों से की जा सकती है दिये हुए आकड़न को बढ़ते हुए अथमां गड़ते करमे बवच्चित की जिए सेनली के मद्ध वरती मुल्यों का मान जानने के लिए सूतर का उपयोग की जिए इस परकारियन पलस बटे दू वाले पदो या घूजो वाले पदं गामान अरथात बेवस्ती सेनली में चौते पदं मन्मधिका होगा अकड़े के बढ़ते विएक कर्में विए बटे ऑट साथ जा तरही साथ जैसातर आठाए वीट्वाटिका शीतर आठाए अथिस बिदू का माण ज्याद कर ना होता है जहां कोई ब्यक्ति प्रिच्छन की सी बर्ग के मात्य में स्टीट होता है इस गरंना निमने सुत्र से की जा सकती यहां बिराबर एल प्लस आई बाटी अपन वाई 2-C यहां जिसमें यम बरावर माधिकरित आगलों के लिए माधिका याल बरावर धेमिक बर्ग की निमने सीमा आई बरावर बर्ग अंतराल या बरावर माधिका बर्ग की आबेरती यान बरावर आपेरती का कुल योग थमा परिछनों की संख्या इसी बरावर माधिका बर्ग से पहले वाले बर्ग की संचाई आविर्थी उजानल दूजास्मलो चार निम्न वेतरण के लिए माधिका की गड़ना कीजिए बर्ग पचासे साठसे साठसे सतर शर निम्न वेतरण के लिए माले बर्ग नबे से सो आठ पंटालिस सो से एक्सो दॉस पांच पचास समय सने अप यह अन बरावर पचास तो यह अन बरावर यह नबटेटू आनि पचास बटेटू यह नीचे दी गई दिये गए चालों के अनुसार माधिका की गणना की जा सकती है तालिका दूदस मलोचार की बहांति आविर्थियों की इसारणी बना लीजिए तार्किया दूदस मलोचार की अस्तमबतीन में दिये अनुशार प्रतेक अगली साधारन आविर्थि को जोड़का संचेह आविर्थिया प्राप्त की जाती है एन्वाइटू के द्वारामादिका संख् और शुदार्ण में युदू बरावर 25 है जो कि 40-44 वाले बर्ग में समने देशिता इसे मादिका बर्ग काते हैं इस बर्ग की संचेह आविर्थियों की संचेह आविर्थियों की जाती है एंब राबर एल पलस आई बाटे एप आ थाद यह माइनस ऐसी पलस दात बाटे सोला पचीषिस मैनस एक किशाथ अ सी पलस पांच बेटे आट गुने चार चार असिप पलस डूर शाथ तरसे पलस पांच यानी बयाशी दसमलों पांच मत्रीका हो गई बहुलक किसी सेनली में जिसमान की सरोदी पुनरवियती हो वह मान बहुलग करता है, जिसके संकेता आचर जेड़ अथमा यमनाट है, मध्य तथमाधिका की तुलना में बहुलग आउप्यों कम प्रशलिट है, किसी सेनली में एक से अधिक बहुलग भी हो सकते हैं, और बार्वकरित आ करने के लिए पहले सभी मापों को बढ़ते या घड़ते करम में बेवर्चित कर लिया जाता है इससे सरवाधिक उनरविती वाले मान की पाचान करने में असानी रहती है उदारन दूदसमलों पांच निकित दस विद्यार्चियों के भूल की परिच्छा में प्राप्तांग क के लिए बावलग की गड़ना की एक सट्ट दौस अठाटासी सैंति एक सर्थाथा पच्पन एक सट्ट शीआलिस पे आलीस उब्याद सब्सक्राप्त सबी प्राप्त आंग को बढ़ते करम में बेवस्थित कर लिया जाता है ड़ोस बाईस सैंतिस स्यालिस पच्पन एक सट एक सट एक सट बहात्तर अठासी दिये हुए आकड़ में तीन बार की पुनारविर्तिवाला मान एक सट दी गई स्रेणी का बहुलग है चुकि इस स्रेणी में अनकिसी ख्याक्यमान में ऐसी भी सेस्ता नहीं है अता यह स्रेणी का एक बहुलग है उजारण दूदास गरना निम्ना अनुसार सभी दिये गए प्रप्तां को बढ़ते करमें व्यवस्तित कीजिए आठ इगारा इगारा इक तालिस संताओन ब्यासी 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 पंचानवे उप्रोव्त व्यवस्तित शेणी में असानी से देखा जा सकता है कि 11 तता 82 दोनों के मान के बितर उप्रप्री Press नहां अए ब्यासी करने औरिक काते हैं ऐसे ही कई मानوں की समानं बार पुनारविर्ति होने पर बहु बहुरस्टी से टेनरी मौन से गालता है समाने तक वक्र और भी ती का ऐसा भीत्रण होता है जिसको प्रदाशिट करने वाल रेखाची तड़ा समयंक प्लिव अनेक मानव ये विसेश्ताओं का समाने पितरण होता है समाने वक्र की आवर्ति घंटाकार वक्र जैसे होती है योसे विछित प्रिछनों की संख्या सममिती रूप से घठती जाती है समानेता बगर के आकड़ों की परिवर्तिन सीलता कम अत्वाधिक हो सकती है समाने बगर का एक उधारन चितरदूद असमलोतीन में दर्शाया गया है समाने बितरण बगर प्रप्तांक माध्यव माधिका और बहुला का विर्ती के लि समाने बितरण समयोती होता है जात्तम हाव इतरण के मध्या में होता है तता इसे बिंदू से आधी प्रविचार करने की आव सकता है चितर्दूद असमलोग 4-5 में धनात्मक विशमता माध्या माधिका बाउलग 0-5-10-15-20 प्रप्तांक और आपिर्थी 00.005-0.1-0.15-0.20-25 के बीच दिखाई गई है धनात्मक विशमता सितर्दूद असमलोग 5-5 प्रदासित है रिडात्मक विशमता कर प्रप्तांक 0-5-10-15-20 के बीच माध्या माधिका और बाउलग आविट्थी 00.005-0.1-0.15-0.20-25 प्रप्तांक विशमता दर्शाता है प्रकिनन के माप केवल के केंदर्य प्रवर्ट्थी ये वितरण के संवुचित रूप मुंष्य रूप करतें हैं तन्हें उससे घ्यात नहीं खोता होथा कि विविन मुल्यों kleiner अथover केंद्रों के परिवरिद्र के माप की इन सिमावों को समझने के लिए तारिका 25 तथा दूजा समेलोग छो में दिया गया अकारों का उपयोग करते हैं तारिका 25 व्यक्तियों के प्रप्तांग दूजआत மलोट 6 में बैक्तियों के प्रक्तांग टेकाई प्रक्तांग एकस 1 बावन एकसटू túण पच्पन एकस तरी 50 एकस पोर माश्य पणाया थान insane प्रक्तांग कर र किस्दी नाली एकसटू जीरो से 1398 एकसhtोर 55 55 59 दोनों ही सिर्णियों के लिए एक सबार परावर 50 सबस्ट है कि आकड़ों के दोनों सम्मुगों से प्राप्त किया माद्ध एक समान अर्था 50 से तालिका दूदर प्लों 5 में दिये गए आकड़ों में उच्छतम होगा नियुन्तम मानकरम सा पच्पन तथा 45 तालिका दू सब्सक्राइब करने के लिए हमें केंद्रियता की प्रविर्ट के माप्त था प्रविर्ट के माप्त की भी आवसकता होती है प्रविर्ट के माप्त करता है इस प्रकार प्रविर्ट के मान से विभिन मुल्यों के भी आवसकता की मात्रा है प्रविर्ट की पूर्दी करता है पहला इससे हमें बीतरन या स्रेनी के संगटन की प्रविर्ट का ग्यान होता है दूसरा इसकी साहता से दिये हुए बीतड़की तुनला स्थिर अथुआ समरूबता के अधार पर हो जाती है प्रक्रिणन के मापन की बीदियां, प्रक्रिणन के मापन की निम्नलिखी बीदियां, बिस्तार, चत्तूर्थक, बिचलन मात्य, बिचलन मानक, बिचलन एसदी, तता बिचलन गुडांक सीवी, लारेंज वक्र, इनमें से परतेक बीदि, से बीदि के अपने विशे सुपूर के विस्तार के साथ परक्रेदान के साथ स्परति न बढकर के रुपनमें वानाक विश्चलान तता परक्रीनत की साथ शहिकْम् पर परक्रीडन के विश्चलान के सबसे अ्दिक प्रixaव भाप है हम बात जि secular महांपτέ सबसे चोटे से लेकर सबसे वड़े माप की दूरी है इसे उच्वतम मान से निवन्तम मान के घटाय हुए परिणाम के रूप में परिभास किया जा सकता है और बर्गी गरित आकड़ों के लिए विस्तार की घड़ना चीतर उधार दूदर समसाथ निमने की दैनिक माजूरी क लिए से परिफर हमन्तम में जाएगा शिरणी में से के वअए को फटा देने पर मान घटकर के लेकर यह दा जाएगा इसे सपाश्ट है कि प्रख्रीण के माप के रूप में आर्ड के साथ कठिनाई है इसका मान पूनता दो चरम मुल्यों पर आधारित होता है इस परकार प्रख्रीण के माप के में आर्ड का क्रियात्मग खुर्प थिक वैसे ही हैं मानक बिचलन माप के रूंप में मानक बिचलन प्रफिलन का सारवादिक इसीर मापाईजी का अन्य सांकिकी गड़नाओं में उपयोग किया जाता है ग्रीक अच्छर सिग्मा इसका संकेत अच्छर है एस्टी मानक बिचलन ज्याद करने के लिए किसी सरणी के माध्य से परतेक मुल्यों के बिचलन एक्स का बर्ग एक्सिस्वार किया जाता है यहां यह तथ्य ध्यान देने योग है कि इस चरण के कारण बिचलनों के सभी द्यात्मक मांधानात्मक हो जाते है या परिकी या मानक बिचलन को आउसत बिचलन की एक बड़ी आलोशना से बचा लेती है जो मापांक एक्स बार का उप्योग करता है इसके पश्चात बिचलनों के सभी बर्गों को जोड लिया जाता है समेशन एक्स इस्वार इसमें या साउधानी रखनी होती है कि बिचलनो को पहले जोड़का फिर बर्ग नहीं किया जाता है इस बर्ग बिचलनों के योग को पदों की संक्षात से बीभाजित करके उसके बर्ग मूल निकाला जाता है इसलिए मानक बिचलन को बर्ग मूल माद्य बर्ग बिचलन के रुप में परिवासित किया जाता है तिये हुए आकड़ों के लिए इसकी गड़ना निम्ना सूतर के द्वारा की जाती है सिंगमा इकोस्टु समेशन एक सिस्पार बटे अंडरूट गड़ना के पदोग में बर्गमूल निकालने से पहले एक परिभासा सब्दा आता है इसे प्रस्राण कहा जाता है प्रस्राण का गलंड़ शारण के द्मूल्यों पेल्क आता है कि 1 1 के 0 0.3 0.5 0.7 0.9 काल्किया 2 श्मलों 7 मानग विज्वान की गलए नहीं एक में तीन पांच साथ नों समय सने एकस बरावर 25 अठाथ यान बरावर पांच समय साथ यान बरावर एकस माइनस एकस बार बाटे मैनस चार माइनस दू बाटे माइनस चार जीरो पांच अच्छ तेक्सिस्कार बाले 16,404 और 16 सिग्मा 1 समेशन अंडरूट समेशन एक जुष्ड़ बट्टे यान असाथ समेशन 40 बट्टे अंडरूट में 40 बट्ट पांच असाथ कंडी में 8 बरावर दू दस्मलो 8 दू आठ दू आठ असाथ दू दस्मलो 8 तीन उपरोक्त गणनाओं के पदों के सारांस निम्नास वारे सभी मुल्यों को एक्स द्वारा चिनिच अस्तम में रखा गया है सभी मुल्यों को जोड़कर उसके फुल पदों को भाग देकर मादे ग्यान किया गया है पर्थिक मुले का बिचलन एक्स वासिक मुले से माद को गटागर प्राप्त किया गया इसकी सुदता की जाथ बिचलनों की योग से की जा सकती है जो की सदर सुने होता है इस अध्यास में भी यह तर्थ देखा जा सकता है पुनर असमरण कीजिए कि इसमें प्रसरन ग्यात हो जाता है इसका बर्ग मुल निकालने से मानक बिचलन पराप्त हो जाता है बर्गित आगणों के लिए मानक बिचलन की गलना उधारन निमनलीखित आगणों के लिए मानक बिचलन की गलना की जीए बर्ग और यहाब 120-130-130-140-150-150-150-160-150-160-160-160-160-162-468-6-12-126 कि ताहले सब्सक्राइबिक मेबात चार लोग करता समय है अपतल शम में अथात कलपित माद्यिक न सूलिया गया है इसके पाशार आयप बर्गों के पद बात पीछल्य दो अस्तम्बों के घुड़न फ़ल हैं इसके पास सभी अस्तम्बों के मानों का योग कर लिया जाता है सब्सक्राइब दूसरा जिसरा जाओ था और पाजवाइब एक सो फीस से एक्स तरीज से एक्स डाइस एब एक्स डाइस और एप एक्स डाइस कुछ 120 से 130 में 2 माइनस 3 माइनस 6 18 130 से 40 में 4 माइनस 2 माइनस 6 16 140 से 50 में 6 माइनस 6 6 यहां पे 20 चो एक सो पचाथ से 160 में 12 जीरो जीरो 170 में 2 1 2 2 170 से 180 में 6 दूपार टोटल 22 और 24 जान बरावर 40 समेशन एप एकस डैस बरावर दू समेशन एप एकस डैस टू यान इस्क्वाइर बरावर 14 मानक विचलन की गड़ना के लिए निमनल हीद सुत्रो का उपयोग किया जाता है sd बरावर आई का स्क्वाइर समेशन एप एकस डैस का स्क्वाइर माइनस समेशन एप एकस डैस बर्टे यान बीचलन गुडांक cv यह आकड़ो आकड़े माप के माप की अलग अलगी कायों में भिन भिन अस्थानों अथ्व माइआम के हो उन strategies प्रस पर तुल्ना करनी हो तो विचलन गुडांक उपयोगी सीद्व होता है माधां के परतीक परतिसत के रूप में एपयोगत करता सत्रों के उपयोग द्वारा होता है sd biblical advisor but स्यु और दिए तालिक्य नुसाथ में दिये गए आक के लिए सिवी बरावर सिगमा बटे एक बार बरा इंटू सो तो सिवी बरावर दू दोस्मल आट तिन बटे पांच गुड़े सो था सिवी बरावर चपन परशेंट इसी सुत्र से बर गिरित आखड़ों का भी रण गुडांग गुडांग ग्याद किया जा सकता है कोटी सहँमंदद्ध अभी तक इतना संखी बीडियों की विवेशना की गई है उन सबी का संबाद एक ही चर्च से था अब हम दूचरों के मद्धे सहचर के अनवेशन करने वाली वीडियों की बियाक्या करेंगे तो यह अभी सिन देखेंगे कि इस शहर की अभ्यक्ति क्या संदेब्ग्राइब्भू SAM 흥ा परिभासा में परिभासिक सब्दावली के रूप में सवसंबंद से ताथ पर दो चरों के मद्द अनुरूपता थों सवचारे की प्रकिर्थी गहनता से हैं इस परिभासा में समलित परिभासिक सब्दावली के रूप में प्राकिर्थी गहनता का आसर दिशा यह मात्रा से हैं जिसके अनुरूप दो चर परस पर विच्छनर करते हैं सवसंबंद की दिशा यह हमारे समान्य अनुभव हैं कि कुछ प्राप्ति के लिए निवेस किया जाता है इसमें तीन संभाना होती हैं, निवेस में बिरिधी से प्राप्ती में भी बिरिधी हो, निवेस में बिरिधी से प्राप्ती में कमी हो, निवेस की मात्रा में परिवर्थन से प्राप्ती की मात्रा में कोई परिवर्थन ना हो, पर्थम, इस्तिती में निवेस तता प्राप्त सव समंद्ध है तिर इस तिति में निवेस वप्राप्थि के मद्द कोई सहचर भी दिमान नहीं है अता यह कहा जाता है कि दोनों के मद्द कोई महतपुर्षांख्य की सव सम भी आइए अब हम सितर दूदश मलो साथ देखेगे जो जितर दूदश मलो चर्म में एकडम भी प आत्मक्श संबंद का उदारण है इसका अर्थ यह है कि दोनों चरों में एक दूसरे में कमी होती है तता इसके विपरित भी है इसी परकार से अचर हमें कई भगोलिक यूगमचरों में मिल सकता है समुन्दरी तलकी उचाहित था वाई दाब तापमान था वाई दाब आज कुछ ऐसे ही उदारण है इस से यह भी अर्ष निकलता है कि साच्यार ये साच्यार संबंद के घोतक संख्या से पहले गणितिया चिन होना आउस्यक है पलस या माइनस अधिक आउस्यक रूप से जब पूर्ण रिनात्मक सासंबंद के लिए एक दू तीन चार पांच्या साथ आडनों दस एक सच पे और दू चार चार आड़ दस बाराज चार चुरो अठार बीस वाई अच्पे जो की ये रिखायत दोनों दिखाई गए ये सासंबंद की गहनता जब सासंबंद की दिशाड में संदर्ब आ चुका होता है तो स्वाभावी ग्रूप से या जानने के लिए जिंग्यांसा जागरित होती है कि दोनों चरों के अनुरूपता अत्वां सचारे की गानता की मात्रा गणिती दिरिष्टी से अधिक्तम एक तक होती है इस संबंद में सवासंबंद की दिशा का पहलू जोडने पर इसकी अधिक्तम बिस्तार एक से सुन्य की ओर होते हुए पलस एक तक होता है इसका मान किसी भी परिष्टी में एक से अधिक नहीं हो सकता इस बिस्तार कारे की वड़न चित्रदूद असमलो आट में तर्चा है गया है सवासंबंद पूरा एक होने प पर चरों के समग 녹श्णो के मद्य सहसंबंद का honesty सवासंबंद अभाव जीरो कमजोर बढ़ता शहसंबंद मध्यम कास समदम पलस एक पूंड धनात्मय के नहीं की को सब сможं तीता दूदासमलों चर और दूदासमलों साथ की साथ की रचनाय दो चरों के मद्य дорог औस अधिस्ष तथा वाई के मानुक का विखराव अत्वा प्रकृणन दर साते हैं इसलिए ऐसे रेकाचीत को प्रकृणन आरेक तथा प्रकृणन अंकन करते हैं चीतर दूद असमलोच से यह सपाइस्ट है कि जब किसी इसी परकार के युग मानुक को अंकित किया जाता है तो बिंदु एक सरल देखा परिस्टित होते हैं जब यह सरल देखा प्रकृणन आरेक के निचले बाएं से उपर दाएं की ओर जाती है तो यह पूर्णता धनात्मक्स संबंद 1.00 का उधारन होता है चीतर दूद असमलोच साथ इसका ठीक विबरित है इसमें भी सभी बिंदु एक सरल की ओर विष्टारीत है यह पूर्ण रेड़ात्मक्स संबंद इसका मान माइनस 1.00 है का उधारन है सहसंबंद का भावात्वां सुने सहसंबंद तब होता है जब यह के दोनों एक दूसरे में परिवर्दन का प्रेटर नहीं हो देते हैं इस स्थितिति में दोनों चरों के म दोनों को प्रेड़र मान нужно संबंद को प्रेड़र अंकरण दोल्राता साय गया है इस स्थिति जोके में यह फ्रीवर्द में परीवर्द यह दोनों दोनों स्थितिति के बीच दशाय गई हैं यह नहीं पर बाले प्रश्थित्यां पाई जाती हैं जिनेंता गहन समन्द के नाम से जाना जाता है इन तीनों परिस्थितीयों को करम सची तर दूद दूद अस्मलोगारा तद दूद बारा में सपस्केविके दर्चाया गया है इनमें अंकीत विंदु के विखराव आताउं प्रगृतन के फ् इनको दिये गये विशिष्ट नाम तत्य था कमजोर मध्यम तत्य गहन की और ध्यान दीजिए ये परिस्थितियां समाने विशेशन हैं जिनकी कोई विशिष्ट सिमाय निधारीत नहीं है विखराव जितना अधिक होगा स्वासंबद उतना ही कमजोर होगा प्राकिण जितना समबंध 2.7 में एक आर सवार गया संहितिक क्यों समय कोई रहते हैं यहां हम के अवल स्पियर मैं की ब्याख्या करें प्रचलित रूप से इसे कोड़ी सवसंबंद के नाम से जाना जाता है इसकी संक्यात अच्छर रो ग्रीक अच्छर उचारन जिसका उचारन है रो है जिसका गणना बीदी असान होने के कारण इस्पियर मैंन के सवसंबंद का उपयोग अधिक प्रचलित है इस संबंद की गणना निम्न चरणों से की जाती है अब भ्यास में दिये गए एक्स तथा वाई चरों के आक्ड़ों को तालिका के करम सब पर्थम हो अधितियक अस्तंबों में उतार लिया जाता है दोनो चरों की अलग-अलग कोटियों निधारित की जाती है एक्स चर की कोटियों को तिर्थियक अस्तंब में अंकित किया जाता है जिसका सिर्षक एक्स चर की कोटियां है इसी परकार वाई की कोटियां वाई यार चतुर्थ अस्तंब में अंकित किया जाता है आक्ड़ों में उ साथ तीन जीरो तथा पांच है एक सार करंद चो तीन आठ एक नो दू चार साथ दौस वह पांच होगी ध्यान दीजिए कि अंतिम पोटी इस उधारन में दस सेनली के कुली काईयों की संक्या के बराबर होती है इसी परकार वाई यार का भी निधारन किया जाता है एक सार उत्राण में इन घ्रो का बख निगाला जाता है इस परकार इन आंतिरओं का इसा साथ जूड़ते थे चन्हों कोई मातो नहीं है पर टेक अंतर याद करने करके उनका योग कर लिया जाता है .. यह मानच्छटके स्थाम में लिखे जाते… इसके पस्त कोटी सो संबंद समेशन D square बराबर दोनों कोटियों के अंतर के बर्गों का योग यन बराबर X Y यूगमों की संख्या हुद आरन दूजात्मलों आठ निमलिखित आगलों के लिए इस्पियर माहिन के कोटी सो संबंद की गढ़ना किजिए अस्त सास्तर में प्रापतांक X अभुगोल में प्रापतांक Y 2 8 0 20 12 16 6 8 9 10 4 12 6 24 16 18 8 29 10 इस्पियर माहिन के कोटी सो संबंद की गढ़ना 1 2 3 4 5 कालम X Y X R X Y R DRT स्पार 2 4 9 10 11 8 12 7 5 2 4 0 6 10 9 1 1 बीस चो वीस एक जिरो जिलो बारण सोलर चार चार जिरो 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 रवान । आठार वीस दू दू जिरो जिरो नो नौ चाब इस साथ एक एक आग दस दस पांच चार एक टा गढ़नद अ डी स्कॉयर बराबर आठ गलना जब रो कोटी सा संबंद दी दोनों चर एक्स और वाई की कोटियों का अंतर तथा यन दोनों अच्छर चरों अर्थात एक्स वाई यूमों की संख्या हो तो रो बराबर वन माइनस चा समय संदी का इसकॉयर बटे एन 10 i2 माने चवाई ऐट वटे 10 10 इस्कॉयर माइनस एक बाद याथ वन मायनस पोटीएट वटे 10-100-1 बिदा 1-48 वटे 10-99 अर्था वन मायानस पोटीएट वटे 990 इच फाद 1-10.05 अरे ताथ 0.95 सभी जब आक्मों की अंतर गदी हुई इंकाईयों की संख्या कम हो तो अने परक एकाइयों की संख्याति होने पर या लगभाख-अनुपवियोगी हो जाता है क्योंकि जब तक यूगमों की घृणना की जाती है तब टक अने प्रकार के Gणा की जा सकती है कSub az up